Hello students, welcome to my YouTube channel. I hope you all are doing well. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे टेक्सोनॉमिकल एड्स में key के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है neet पॉइंट ऑफ व्यू से। आप देखेंगे neet में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है हमेशा कि टेक्सोनॉमिकल एड्स वो एड्स होती हैं जो हमें किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करने में, कैरेक्टराइज करने में, क्लासिफिकेशन करने में और नॉमेनक्लेचर करने में हेल्प करते हैं, राइट। सो चलो स्टार्ट करते हैं key से। तो key में सबसे पहले आपको याद रखना है कि key जो होती है that is always analytical in nature. तो key is always analytical in nature. Okay, तो मैं आपको यहाँ पे जो भी पॉइंट्स बता रही हूँ ये सब neet पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, यहाँ से neet में क्वेश्चन आ चुका है। तो सबसे पहले देखो, फर्स्ट पॉइंट है कि keys are always analytical in nature. इसका मतलब ये है कि key will help in analysis, key will help in identification. Okay, तो key की मदद से हम लोग एनालिसिस कर पाएंगे, आइडेंटिफाई कर पाएंगे किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को, इसलिए इसको एनालिटिकल बोला गया है, राइट। नेक्स्ट देखो, it is used for, key is used for identification, identification of plants and animals based on similarities and dissimilarities, similarities and dissimilarities. So सबसे पहली जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए key के बारे में कि key हमें identification में हेल्प करती है किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की, वेदर इट इज़ प्लांट और एनिमल, key हमें उसको आइडेंटिफाई करने में हेल्प करेगी on the basis of, and the basis here is similarities and dissimilarities के बेसिस पे। ओके, अब key जो है ना, इसके अंदर पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को यूज करा जाता है जिनको हम couplet बोलते हैं। सो नेक्स्ट लिखो, uses pair of contrasting character which is known as couplet. तो यहाँ पे couplet क्या है? Pair of contrasting character is couplet here, right? Next देखो, each character of couplet, each character of couplet is known as lead, that is known as lead. So here we are using a pair of contrasting character which is known as couplet, and out of this pair each character is known as lead. Okay, so out of a pair of character only one is selected and another one is rejected. जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो हम लोग couplet यूज़ कर रहे हैं, दो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं, तो उनमें से सिर्फ एक ही सेलेक्ट होगा और दूसरा वाला रिजेक्ट हो जाएगा। Okay, so next is out of a pair of character only one is selected, only one is selected while other is rejected, other is rejected. ठीक है, तो हम किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को जब आइडेंटिफाई करते हैं, उसके फीचर्स हम स्टडी करते हैं, पहले हमारे पास जो डेटा है उससे कंपेयर करते हैं, तो उनमें से जो हमने कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स लिए हैं ना, उसमें से सिर्फ एक ही सेलेक्ट करा जाता है और दूसरा अपने आप रिजेक्ट हो जाता है। Okay, next is separate taxonomic key, separate taxonomic key are assigned for different taxon. So different taxon के लिए सेपरेट taxonomic key डिजाइन करी जाती है। से फॉर एग्जाम्पल जीनस के लिए अलग key होगी, फैमिली के लिए अलग key होगी, क्लास के लिए अलग key होगी। ये सब टेक्सॉन है हमारे, तो इनके लिए अलग-अलग key डिज़ाइन करी जाती है। ओके, सो ये आपको याद रखना है। यहाँ से neet के अंदर क्वेश्चन आते हैं। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है कि key आर एनालिटिकल और नॉन एनालिटिकल इन नेचर। सबसे पहला ये चीज़ पूछी जाती है। दूसरी चीज़ की जो key है उनका रोल किस चीज़ में है, they helps in identification, nomenclature, classification, किस चीज़ में उनका हेल्प होता है। तो आपको याद रखना है कि key always helps in identification based on similarities and dissimilarities. Next यहाँ पे पूछा जाता है कि कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर के पेयर को क्या बोलते हैं, couplet. Each character of couplet is known as lead. Okay, out of a pair only one is selected and another one is rejected. ठीक है, एंड लास्ट पॉइंट जो है कि हर टेक्सॉन के लिए अलग-अलग taxonomic key हम डिजाइन करते हैं, एक ही को हम यूज नहीं करेंगे। जीनस अगर हमें किसी का स्टडी करना है तो उसकी key अलग होगी, ओके, फैमिली किसी की स्टडी करनी है तो उसकी key अलग होगी। अब बात करते हैं key है क्या। Key is basically a printed form of data. Okay, ये कंप्यूटर के फॉर्म में भी हो सकता है और it is in the form of paper, paper के फॉर्म में भी डेटा लिखा हुआ हो सकता है। ठीक है, तो बेसिकली ये एक रिकॉर्डेड डिस्क्रिप्शन आप बोल सकते हो जो कि कंप्यूटर में स्टोर है, फाइल्स के फॉर्म में स्टोर है, पेपर के फॉर्म में, प्रिंटेड फॉर्म में स्टोर है। सो नेक्स्ट इज कि key के कौन-कौन से Types हैं। तो key is basically of two types, दो तरह की होती है key, One is indented और yoked key and second is bracketed key. ठीक है, तो हमारे पास दो तरह की key है, one is bracketed and another one is indented और it is also known as yoked key, right. So हम इन दोनों को पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम इसको एग्जाम्पल के फॉर्म में देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए, जो इंडेंटेड है या यॉक्ड की होता है उसके अंदर क्या होती है, sequence of choices are made between two और मोर स्टेटमेंट। ओके, सो यहाँ पर दो और दो से ज़्यादा स्टेटमेंट्स के बीच में चॉइसेस हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे has sequence of choices, sequence of choices between two और मोर स्टेटमेंट। ठीक है, टू और मोर स्टेटमेंट्स के बीच में यहाँ पे चॉइसेस हमें मिलेंगी, उसी चीज़ को यॉक्ड बोला जा रहा है। ठीक है, bracketed key के अंदर क्या होता है, this is the most popular key, सबसे ज़्यादा पॉपुलर key है ये, मोस्ट पॉपुलर key. नेक्स्ट आप लोग देखिए, यहाँ पर pair of contrasting characters are given number in brackets, हम उनको नंबर देंगे यहाँ पर। सो, यहाँ पे जो भी कैरेक्टर हम लोग स्टडी करेंगे, पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर, कोई भी हम कैरेक्टर स्टडी कर रहे हैं तो उनको हम यहाँ पर क्या देंगे, ब्रैकेट में उनका नंबर दे देंगे कि अगर वो कैरेक्टर आपके पर्टिकुलर प्लांट में प्रेजेंट है तो हम उसको जैसे वन दे देंगे, अगर वो एब्सेंट है तो हम वहाँ पे जीरो लिख देंगे। ठीक है, so pair of contrasting characters are given number in bracket. ठीक है, इसीलिए इसको ब्रैकेटेड बोलते हैं। ब्रैकेट्स के अंदर हम यहाँ पे नंबर्स दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आपकी लीफ का कलर है ग्रीन, तो हमारे वहाँ पे दो हमने चॉइसेस ली है। First is either the colour of leaf is green और येलो। सो अगर आप जिस प्लांट को आइडेंटिफाई कर रहे हैं उसकी लीफ का कलर ग्रीन है तो आप ग्रीन के सामने वन लिख दोगे और येलो के सामने आप ज़ीरो लिख दोगे। ठीक है, तो आपके प्लांट का या एनिमल के जैसे फीचर्स हैं आप उसके आगे टिक करते जाओगे और नंबर्स देते जाओगे। ठीक है, अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे इंडेंटेड और यॉक्ड key का कि यहाँ पे किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पे हम देखते हैं इसका एग्जाम्पल। सो यहाँ पे एग्जाम्पल को समझाने के लिए मैं सिक्स एनिमल्स ले रही हूँ। सिक्स एनिमल्स की हेल्प से हम यहाँ पर इसको समझेंगे। से for example cat, bat, fish, frog, bird and snake. ठीक है, तो ये मैंने सिक्स एनिमल्स यहाँ पे ले लिए। अब हम देखेंगे कि indented key के मदद से हम इसको किस तरह से क्लासीफाई करेंगे। ओके, सो इन छह ऑर्गेनिजम्स में हम सबसे पहली जो कैटेगरी डिज़ाइन करेंगे that is external ear present और एब्सेंट। ठीक है, सबसे पहला जो हम क्राइटेरिया लेंगे, क्योंकि मैंने आपको ऊपर बताया है यहाँ पे चॉइसेस हम लोग बनाते हैं, sequence of choices is made. ठीक है, तो हम वही सीक्वेंस ऑफ चॉइसेस यहाँ पे बनाएँगे और इन छः के छः ऑर्गेनिजम्स को हम क्लासीफाई करेंगे। तो सबसे पहला जो यहाँ पे मैं चॉइस ले रही हूँ that is external ear present, external ear present. तो जिसमें एक्सटर्नल ईयर प्रेजेंट होगा इन सिक्स में से उसको हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे, और जिनमें नहीं होगा उसके लिए दूसरी कैटेगरी है एक्सटर्नल ईयर एब्सेंट। ठीक है, तो यहाँ पे छः में से दो ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिनके अंदर एक्सटर्नल ईयर मिलता है, one is cat, another one is bat, क्योंकि ये दोनों मैमल्स हैं इसीलिए। ठीक है, तो कैट और बैट जो है उनमें एक्सटर्नल ईयर तो प्रेजेंट है no doubt, but cat and bat are not similar. Cat और बैट बिल्कुल सिमिलर नहीं है, उनमें कुछ डिफरेंसेस हैं, जैसे कि बैट के पास विंग्स होती है, कैट के पास विंग्स नहीं होती। तो हम इसको फर्दर आगे क्लासीफाई करेंगे और चॉइसेस देकर। So next choice is wings present and wings absent. So wings present में बैट आ जाएगा और विंग्स एब्सेंट के अंदर कैट आ गया। ठीक है, तो इन छह में से ये दो तो क्लासीफाई हो गए। इन दोनों के बीच में सिमिलैरिटी है इस पॉइंट पे, इन दोनों के पास एक्सटर्नल ईयर है, but bat is having external ear along with that wings भी उसके पास है, पर कैट के पास एक्सटर्नल ईयर है पर विंग्स नहीं है। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये दोनों ऑर्गेनिज्म इस वाले पॉइंट पे सिमिलर थे, पर आगे जब हमने चॉइसेस बनाई तो वो डिफरेंट हो गए। ठीक है, इसी तरह से बाकी जो चार ऑर्गेनिज्म बचे हैं वो इस वाली कैटेगरी में आएँगे। ना तो फिश के पास, ना फ्रॉग, बर्ड, स्नेक, किसी के पास भी एक्सटर्नल ईयर नहीं होता। अब हम इनमें और भी बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, जैसे फिश के पास गिल्स होते हैं, बर्ड्स और स्नेक के पास नहीं है वो, तो उसी के बेसिस पे हम इनको फर्दर चॉइसेस दे देकर क्लासीफाई करेंगे। तो नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर भी wings present, so wings present और दूसरा हम ले लेंगे wings absent. So wings present के अंदर आप देख सकते हो इनमें से आ जाएगी बर्ड्स। ठीक है, बर्ड्स के पास एक्सटर्नल ईयर नहीं है पर विंग्स है, तो हमने बर्ड्स को यहाँ पे लिख दिया। आगे देखो और किसी के पास भी विंग्स नहीं है, सो नेक्स्ट हम यहाँ पे फर्दर इसको और चॉइसेस देंगे। Gills present, gills present and gills absent.
So gills present के अंदर आपको पता है यहाँ पर आ जाएगा आपका फिश, फिश के पास गिल्स है, ठीक है। तो फिश में आप देखिए फिश के पास गिल्स हैं पर विंग्स नहीं है और एक्सटर्नल ईयर्स भी नहीं है। आगे देखो गिल्स एब्सेंट, गैप गिल्स किस किस के पास एब्सेंट होते हैं, फ्रॉग एंड स्नेक के पास। तो अब इन फर-, इन दोनों को फर्दर हम क्लासीफाई कर लेंगे। आगे limbs present and limbs absent के बेसिस पे। तो आपको पता है लिम्स किसके पास मिलेगी, लिम्स होती है फ्रॉग के पास और एब्सेंट होती है स्नेक के पास, ठीक है। तो आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो स्टार्टिंग में छः ऑर्गेनिज्म लिए थे उनको हमने इस तरह से क्लासिफाई कर दिया। सबसे पहले ये दोनों ऐसे थे इसमें जिनके पास एक्सटर्नल ईयर होता था तो हमने उनको इस कैटेगरी में रख दिया। इन चार के पास एक्सटर्नल ईयर नहीं होता था तो हमने उनको इस कैटेगरी में रख दिया। और हर पॉइंट पे sequence of choices are made, इसी को हम बोलते हैं इंडेंटेड या yoked key, ठीक है। So this is all about key. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके neet पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और लिविंग वर्ल्ड का सबसे छोटा सा टॉपिक है ये बिल्कुल, पर क्वेश्चंस के पूछने के मामले में ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप अगर चाहते हैं कि मैं किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बनाऊं, so please let me know in comment section. Thank you so much for Watching.